दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे DRUCC मेंबर इंजीनियर जसपाल सिंह चावला ने देश के रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को ज्ञापन भेजकर सितंबर 2021 में घोषित प्रस्तावित गुरुद्वारा सर्किट ट्रेन के परिचालन को जल्द शुरू करने की मांग की है।
ज्ञापन में इंजीनियर जसपाल सिंह चावला ने लिखा है कि देश की सांस्कृतिक और धार्मिक विरासत के बारे में आम लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से रेलवे पिछले कुछ वर्षों से ऐसी कई परियोजनाओं पर काम कर रहा है। रामायण सर्किट और बुद्ध सर्किट के बाद गुरुद्वारा सर्किट रेलवे की नवीनतम परियोजना है, जिसकी घोषणा सितंबर 2021 में हुई थी। लेकिन घोषणा के बाद से अब तक उपरोक्त प्रस्तावित गुरुद्वारा सर्किट ट्रेन के शुरू होने आदि के संदर्भ में कोई भी जानकारी नहीं है। भारतीय रेलवे सिख तीर्थ स्थलों पर जाने के लिए गुरुद्वारा सर्किट ट्रेन चलाने की प्लानिंग कर रहा था। कहा गया था कि यह ट्रेन पाँचों तख्तों के प्रमुख गुरुद्वारा साहिब को कवर करेगी। इस स्पेशल ट्रेन में स्लीपर क्लास और एसी क्लास समेत 16 कोच होंगे। सिख गुरु साहिबों की नगरी श्री अमृतसर साहिब से शुरू और समाप्त होने वाली 11 दिवसीय यात्रा कम से कम पाँच प्रमुख गुरुद्वारा साहिबों को कवर करेगी, जिनमें श्री अमृतसर साहिब में श्री दरबार साहिब, हरमिंदर साहिब, बिहार की राजधानी पटना में तखत श्री हरिमंदिर जी, पटना साहिब, श्री आनंदपुर साहिब, पंजाब, श्री दमदमा साहिब, भटिंडा, श्री अबचल नगर, हुजूर साहिब, नांदेड़, महाराष्ट्र शामिल है। रेलवे की उपरोक्त परियोजना का केंद्रीय मंत्रियों हरदीप सिंह पुरी और धर्मेंद्र प्रधान ने 10 सितंबर 2021 को अपने अधिकृत ट्विटर अकाउंट पर इसका स्वागत भी किया था। उपरोक्त संदर्भ में स्पष्ट करना है कि रेलवे की प्रस्तावित गुरुद्वारा सर्किट ट्रेन की घोषणा को लगभग एक वर्ष होने वाला है, पर उसके बारे में सिख समाज को कोई भी जानकारी न होना गुरुद्वारा सर्किट ट्रेन के भविष्य पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाती है। अंततः ऐसे में गुरुद्वारा सर्किट ट्रेन का परिचालन जल्द से जल्द सिख श्रद्धालुओं के लिए शुरू किया जाना चाहिए। सिख धर्मावलंबियों में इस ट्रेन को लेकर अत्यंत उत्साह है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur मंडल रेल सलाहकार समिति सदस्य इंजीनियर जसपाल सिंह चावला ने रेल मंत्री को भेजे गए ज्ञापन की प्रतियाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, धर्मेंद्र प्रधान, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के चेयरमैन इकबाल सिंह लालपुरा, सिख नेता सरदार मनजिंदर सिंह सिरसा, लोकसभा एवं राज्यसभा में सभी सिख संसद सदस्यों, अकाल तख्त साहिब के जत्थेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह, शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी अमृतसर के प्रधान एडवोकेट हरजिंदर सिंह धामी, तखत सचखंड हुजूर साहिब नांदेड़ बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर परविंदर सिंह पसरीजा, जत्थेदार श्री हरिमंदिर जी पटना साहिब बिहार, जत्थेदार श्री दमदमा साहिब, जत्थेदार श्री हुजूर साहिब गुरुद्वारा नांदेड़ महाराष्ट्र, दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष सांसद अशोक नेते, सांसद सुनील मेढ़े, पूर्व विधायक गोपाल दास अग्रवाल, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे महाप्रबंधक, मंडल रेल प्रबंधक nagpur विभाग को भी भेजी है।
चावला को पूर्ण विश्वास है, रेल मंत्रालय सिख धर्म को मानने वाले श्रद्धालुओं की भावनाओं को ध्यान में रखते हुए गुरुद्वारा सर्किट ट्रेन का परिचालन जल्द शुरू करेगा। गोंदिया से INBCN NEWS के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।